फूल आ रहा है। आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज इमली की चर्चा करेंगे। Tamarindus indica caesalpiniaceae कुल का ये प्लांट है। सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे साथियों। कंपाउंड पेरिपिन्नेट इसका लीव है। खास बात यह है कि कुछ लोग आंवले के पत्र के साथ इसको मिक्स कर देते हैं। आंवले का पत्र लीफलेट छोटी होती है। दूसरा, इनको जब आप टेस्ट करेंगे तो आंवले के पत्र कसैला होता है, जबकि ये काफ़ी खट्टा और टेस्टी लगता है। कसैला कम होता है, उसमें थोड़ी सी कड़वाहट रहती है। इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है और लीफलेट थोड़ी बड़ी होती है आंवला के कंपैरिजन में। सुंदर इसके फूल आप देख पा रहे होंगे साथियों। वास्ट एप्लीकेशन है इसका। इसको इंडियन डेट्स भी कहते हैं। इसका पका हुआ फल ब्राउन कलर का होता है, जिसको आप इमली कहते हैं। मित्रों, आप इमली देख पा रहे होंगे। इमली पकने के बाद ब्राउन कलर की हो जाती है और इस इमली को जो छाल होती है उसको आप राख बना लीजिए। राख क्षारीय प्रॉपर्टी रखता है जो कि मूत्रल का कार्य करता है और इसको हम सेवन करते हैं तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ठीक करता है, पेट में होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करता है और क्षारीय प्रॉपर्टी होने के कारण ये किडनी डिसऑर्डर्स को भी ठीक करता है और गॉल ब्लैडर की बढ़ने वाली जो स्टोन होती है उसको भी बढ़ने से रोकता है। और अब हम इसके पल्प की बात करें, इमली का पल्प होता है वो डाइजेस्टिव होता है, पेट के अंदर से कीड़े को निकालने वाला होता है, एंटी विनम एक्टिविटी भी इसकी होती है, ये शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने वाला होता है और किसी प्रकार के पॉइजन को न्यूट्रलाइज करने की क्षमता इसके अंदर होती है। इसके पत्र का आप जूस बनाकर अगर सेवन करते हैं तो साथियों अस्थमा को ठीक करने वाला होता है, एंटी अस्थमेटिक एक्टिविटी इसके अंदर होती है। मित्रों, आजकल हम दैनिक जीवन में काफ़ी मात्रा में पैक्ड फूड प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, तो पैकेजिंग के कारण, बढ़ते हुए पॉल्यूशन के कारण, चाहे वो सॉइल पॉल्यूशन हो, वाटर पॉल्यूशन हो, या फिर जो वेजिटेबल्स या फ्रूट हम सेवन करते हैं, तो कहीं ना कहीं Heavy_metals भी हमारी body के अंदर जाते हैं। इसके अंदर टार्टरिक एसिड, पोटेशियम बाइटार्ट्रेट होता है, जो Heavy_metals के साथ, टॉक्सिन्स के साथ कॉम्प्लेक्स बनाकर शरीर से बाहर निकालने का कार्य करता है। दूसरा, पॉल्यूटेड वाटर में fluoride Toxicity होती है, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है, एक्सेस fluoride को शरीर से बाहर निकालता है। तो मैं समझूं कि महीने में एक या दो बार कम से कम आप इमली के पानी का सेवन कीजिए, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है। मित्रों, इसके पत्र का जूस बनाकर आप सेवन करते हैं, उसमें आप सेंधा नमक मिला लीजिए, पेट के कीड़े को बाहर निकालता है और एफ्रोडिसिक प्रॉपर्टीज़ के अंदर होती है। वाजीकरण क्षमता को बढ़ाने के लिए, इनफर्टिलिटी की समस्या को दूर करने के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। साथ ही साथ फीमेल हार्मोन को रेगुलेट करते हुए फर्टिलिटी को बढ़ाने का कार्य करता है। मित्रों, अब आप छाल देख पा रहे होंगे, इसकी छाल का उपयोग आप काढ़ा बनाकर एनाल्जेसिक एक्टिविटी के लिए, पेन को और पेन की सेंसेशन को कम करने के लिए, इन्फ्लामेशन को दूर करने के लिए, स्किन की प्रॉब्लम्स अगर हो गई हों तो इसका हमें पेस्ट बनाकर एक्सटर्नली अप्लाई करना चाहिए बाहर उपयोग के लिए, और इसका काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। पाँच ग्राम छाल लेकर इसका काढ़ा बनाकर उपयोग करते हैं तो ये एनाल्जेसिक का कार्य करता है। मलेरिया के कारण या बदलते हुए मौसम के कारण बुखार हो गया हो उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। कहीं सूजन हो गई हो तो इसका पेस्ट बनाकर लगाना चाहिए। तो एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, इमली के पल्प का उपयोग आप कॉन्स्टिपेशन को दूर करने के लिए उपयोग में ला सकते हैं। Laxative का कार्य करता है। बुखार के बाद अपचन की समस्या हो जाती है, भूख नहीं लगती है और अरुचि की जो समस्या है उसको दूर करता है, डाइजेशन को बढ़ाता है और हमारे जो डाइजेस्टिव जूसेस हैं उनका एक्सक्रीशन बढ़ाते हुए डाइजेस्टिव कैपेसिटी को बढ़ाता है। और हम इसका उपयोग दालों को बनाने के लिए करते हैं ताकि उनकी डाइजेस्टिव कैपेसिटी, उनकी एसिमिलेशन कैपेसिटी शरीर के अंदर बढ़ जाए और एंटी डायबिटिक एक्टिविटी के लिए भी इसका पल्प का उपयोग करते हैं। आपने अब इमली का पल्प निकाल लिया, इमली के फल की छाल आपने उपयोग कर ली, पल्प का उपयोग कर लिया। अब इमली के बीज जो आपके बचे उनको आप भिगो दीजिए और भिगोने के बाद जो पानी होता है उसको आप छान लीजिए। वो आपके आँखों की रोशनी को बनाए रखने के लिए और कॉर्नियल वाउंड healing के लिए, आँखों के अंदर रेडनेस या कोई इन्फेक्शन हो गया हो तो उसको दो से तीन ड्रॉप डाल सकते हैं। अब उसको आप बीज के ऊपर से छिलके को उतार लीजिए। अब जो कॉटिलेडन्स जो उसके बचे उसका पेस्ट बनाकर चेहरे पे लगाइए। पिंपल्स की समस्या, रिंकल्स की समस्या, झाई की समस्या, डेड स्किन की समस्या सब दूर हो जाती है। अच्छी स्किन टोनिसिटी के लिए अब आप उन कॉटिलेडन्स का पेस्ट बनाकर त्वचा के ऊपर लगा सकते हैं।
मित्रों, साथ ही साथ आप क्या कर सकते हैं, उन कॉटिलेडन्स का पेस्ट बनाकर अगर दूध के साथ सेवन करते हैं तो प्रमेह की समस्या को भी वो ठीक करने वाला होता है, शरीर को पोषण देने वाला होता है, विभिन्न प्रकार की कमियों को दूर करता हुए, करते हुए शरीर को निरोग रखने की क्षमता इसके अंदर होती है। सभी प्लांट पार्ट औषधीय गुणों के लिए आज आपने जाना कि किस प्रकार से हम इसको उपयोग में ला सकते हैं। बिल्कुल भी कंफ्यूजन करने की आवश्यकता नहीं है। आंवले के पत्र से इसका कंफ्यूजन करना गलत होगा। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे कमेंट करके, ईमेल के माध्यम से, टेलीफोन के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। जानकारी को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि ऑथेंटिकली प्रत्येक व्यक्ति को इनसे लाभ हो सके। मित्रों, ये ट्रेडिशनल इंडियन फ्रूट है। इसकी महानता इतनी है कि शरीर के सभी रोगों को दूर करने के लिए काम आता है। गर्मियों के मौसम में तिरसा बढ़ गई हो, प्यास बढ़ गई हो, उसको ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, कहीं आपको ये नहीं लगता कि हम पैशन फ्रूट, ड्रैगन फ्रूट जो विदेशी फ्रूट हैं उनकी तरफ हम लालायत ज़्यादा हो रहे हैं और अपने ही देश में पाए जाने वाले ट्रेडिशनल इंडियन फ्रूट को कहीं ना कहीं हम नज़रअंदाज कर रहे हैं, जिसको हमें सेव करना चाहिए, कंजर्व करना चाहिए, अधिक से अधिक उपयोग में लाना चाहिए। अगर किसी को खट्टा लगता हो तो गुड़ मिलाकर भी इसका सेवन किया जा सकता है। शरीर की कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो इससे ठीक नहीं की जा सकती है, वो डिपेंड करता है इसके योग के ऊपर, इसके लेने के तरीके के ऊपर और आपकी होने वाली बीमारियों के ऊपर। कल फिर मिलेंगे सुबह साढ़े छः बजे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। जानकारी को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।